मामला जनपद शामली के थाना आदर्श मंडी क्षेत्र के करोड़ी मोड़ का है, जहां पर दो बदमाशों के बीच मुठभेड़ हो गई। मुठभेड़ में दोनों बदमाश घायल हो गए। आपको बता दें कि 6 फरवरी 2023 को ग्राम कसरेवा खुर्द में भारत फाइनेंस के कर्मी सुनील कुमार निवासी चिलकाना सहारनपुर से तीन अज्ञात बदमाशों द्वारा लगभग उनसठ हजार लूट लिए थे, जिसके संबंध में थाना आदर्श मंडी पर तत्काल ही मुकदमा अपराध संख्या उन्नीस बटा तेईस धारा तीन सौ बानवे बनाम अज्ञात तीन बदमाश पंजीकृत हुआ था। चेकिंग के दौरान थाना आदर्श मंडी क्षेत्र में करोड़ी रोड पर मुठभेड़ के दौरान दो बदमाश सुमित पुत्र राजवीर निवासी ग्राम शीतलगढ़ी थाना छिंजाना व दूसरा प्रमोद पुत्र चंद्रपाल थाना शाहपुर घायल हुए हैं, जिन्हें तत्काल प्राथमिक उपचार हेतु सीएचसी भेजा गया। मुठभेड़ में एक कांस्टेबल राहुल थाना आदर्श मंडी भी घायल हुआ है। बदमाशों से घटना में प्रयुक्त स्प्लेंडर मोटरसाइकिल, दो तमंचा व तीन जिंदा कारतूस व तीन खोखा कारतूस व लूटा हुआ टैब सैमसंग व लूट के पच्चीस हजार रूपए बरामद भी हुए हैं। अन्य वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
देर रात क्या पूरा मामला?
जनपद शामली के थाना आदर्श मंडी क्षेत्र में किरोड़ी रोड पे अभी बदमाशों के साथ मुठभेड़ हुई है। दरअसल थाना प्रभारी और एसओजी की टीम जो विगत दिनों में लूट की घटना हुई थी अभी चार दिन पहले छः तारीख को प्रातःकाल, उसके संबंध में उनको कोई सूचना मिली थी। उस आधार पे अपराधियों की छानबीन कर रहे थे। उसी क्रम में दो अपराधियों को वहां रोकने का इन लोगों ने प्रयास किया, बदमाशों द्वारा जो गोली चलाई गई और इन लोगों द्वारा भी आत्मसुरक्षार्थ जो गोली चलाई गई है उसमें दो बदमाश घायल हुए हैं। इसमें दुखद पहलू ये रहा कि एक हमारा मुख्य आरक्षी जो राहुल सिंह है वो भी इस मुठभेड़ में उसको भी गोली लग गई है। इमीडिएट इस घटना के बाद त्वरित रूप से दो अपराधी जिनको गोली लगी थी और हमारा जो मुख्य आरक्षी जो घायल हुआ था इसको तात्कालिक रूप से कुड़ाना के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में पहुंचाया गया। वहां प्राथमिक उपचार के बाद अपराधियों से जो बातचीत की गई, बातचीत करने के बाद जो तथ्य संज्ञान में आया कि अभी चार दिन पहले 6 फरवरी को सुबह भारत फाइनेंस के कलेक्शन एजेंट से इनके द्वारा लूट की घटना कारित की गई थी। इनके द्वारा जो लूट की गई इसमें से लूट में गई हुई जो टैब था, सैमसंग का टैब था और पच्चीस हजार रुपये इसकी बरामदगी की गई है और इनके पास से दो अवैध तमंचे और जिंदा कारतूस तथा कुछ खोखे भी बरामद हुए हैं।
उठा लो।
ये घटना में प्रयुक्त मोटरसाइकिल की भी बरामदगी की गई है। इसके आधार पर अग्रेतर वैधानिक कार्रवाई कराई जा रही है।
सर इन पर कितने मुकदमे दर्ज थे और कहाँ कहाँ मुकदमे दर्ज हैं?
अभी देखिए, चूंकि प्राथमिक स्तर पे ये इस मुठभेड़ के बाद दो अपराधियों की गिरफ्तारी हुई है। अभी जो पूछताछ की गई है इसके माध्यम से लूट का खुलासा हुआ, अनावरण हुआ है। बाकी और अभी हम रात में तहकीकात करा रहे हैं, इनसे और भी पूछताछ करा रहे हैं डॉक्टर की अनुमति से, और फिर अपने अभिलेखों को खंगालेंगे और इनकी क्रिमिनल हिस्ट्री की जानकारी करेंगे।
किस घटना को अंजाम देने के लिए जा रहे थे सर ये?
अब बेसिकली अभी तो उनको चूंकि मुठभेड़ में गोली लगी थी, उनको हॉस्पिटल पहुंचाया गया है। हॉस्पिटल के बाद अभी जो प्राथमिक स्तर पे बात हुई है उससे इतनी घटना की जानकारी हुई है। बाकी इनकी क्या और क्रिमिनल हिस्ट्री रहे हैं, किन किन थाना क्षेत्रों में क्या अपराध किए गए हैं, ये अभी विस्तृत जानकारी पूछताछ के बाद होगी।
क्या इन पर कोई इनाम भी है सर?
अभी चूंकि तीन चार दिन पहले की घटना थी, कोई इनाम वगैरह नहीं रखा गया था और अभी इनकी हिस्ट्री से जैसा मैंने पहले ही बताया हम छानबीन करा रहे हैं।